ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनात्।
जय महादेव। मंत्र का अर्थ और भाव। सानंद मानंद वने वसंतम आनंद कंदम हतपाप वृंदम वाराणसीनाथम नाथ अनाथम श्री विश्वनाथम शरणं प्रपद्ये हर हर शंभु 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 शंभु। इस मंत्र के अर्थ को अब धैर्यपूर्वक समझते हैं। सानंद मानंद वने वसंतम। सानंद मानंद वने। संस्कृत में जो श्लोक हैं, उनमें सामान्यतः कई शब्दों को एक साथ में जोड़ दिया जाता है, जिसे सामासिक शैली कहा जाता है। और जब शब्दों को जोड़ा जाता है तो फिर उसके वर्ण में भी परिवर्तन हो जाता है और अक्षर जो है वो बदल भी जाते हैं। और इनको समझने के लिए सबसे अच्छा तरीका यह है कि इन जुड़े हुए शब्दों को अलग अलग करके यदि पढ़ा जाए, समझा जाए तो इनका अर्थ बहुत अच्छी तरीके से समझ में भी आता है और ये अच्छे से याद भी रहते हैं। तो इसकी, इस मंत्र की भगवान शिव को, भगवान महादेव को समर्पित ये मंत्र है, हर हर शंभू। हर का अर्थ भी शिव है, शंभू का अर्थ भी शिव होता है, महादेव का अर्थ भी देवों के देव महादेव भगवान शिव है, नीलकंठ का अर्थ भी शिव है और चंद्रशेखर का अर्थ भी शिव है, महाकाल का अर्थ भी शिव है। तो ये सारे नाम भगवान शिव के हैं। भगवान शिव को समर्पित ये मंत्र है जिसमें कहा गया है, इसकी पहली लाइन है सानंद मानंद वने वसंतम। सानंद, सानंद का मतलब है सधन आनंद, आनंद पूर्वक, आनंद सहित, उल्लास सहित। तो आनंद पूर्वक, सानंद आनंद वने, आनंद वन में, आनंद वने, आनंद वन में वसंतम अर्थात निवास करते हैं। कौन? भगवान शिव महादेव। तो महादेव जो हैं वो आनंद पूर्वक आनंद वन में निवास करते हैं। अब आनंद वन क्या है? आनंद वन काशी का ही एक नाम है। काशी जो प्राचीन काल में वहां पर आनंद वन नाम का बहुत ही सुंदर वन हुआ करता था, जहां पर काशी स्थापित हुई, जहां काशी नगरी बसी थी। और वहीं पर गंगा नदी के तट पर भगवान शिव का भव्य ऐतिहासिक मंदिर स्थित है, जो विश्वनाथ मंदिर के नाम से जाना जाता है, जैसा कि हम सभी जानते हैं। और इस समय तो वैसे भी ये ज्ञानवापी मस्जिद का मामला इतना सुर्खियों में है। तो काशी आनंदवन में स्थित है। गंगा नदी के तट पर वहाँ पर भगवान शिव का मंदिर है, विश्वनाथ मंदिर के नाम से ये जाना जाता है। तो आनंद, सानंद आनंद वने वसंतम, भगवान शिव आनंद पूर्वक आनंद वन अर्थात काशी में निवास करते हैं। दूसरी लाइन इसकी कि आनंद कंदम हत पाप वृंदम। अब आनंद कंदम, इसमें भी दो शब्द एक साथ हैं, इनको अलग कर दीजिए, आनंद और कंदम। आनंद का मतलब हो गया आनंद, प्रसन्नता, उमंग, उत्साह, और कंदम का मतलब है कारण, मूल, जड़। तो आनंद के कारण है, अर्थात आनंद के जड़ है, आनंद के मूल है। कौन? भगवान शिव, भगवान महादेव। तो वो भगवान महादेव जो काशी में आनंद पूर्वक निवास करते हैं और व्यक्तियों को आनंद प्रदान करने वाले हैं, उनके शारीरिक, मानसिक और आत्मिक आनंद का मूल कारण है। इसके बाद है हत पाप वृंदम। अब यहाँ तीन शब्द हैं, हत, पाप और वृंदम। हत का अर्थ होता है खत्म करना, नष्ट करना, समाप्त करना। तो भगवान शिव समाप्त करने वाले हैं किसको? पाप वृंदम, पाप के समूह को। वृंद का मतलब होता है समूह को। तो पापों को, पापों के समूह का नाश करने वाले हैं। पापों का समूह, पापों का समूह क्या हुआ? जो भी हमारे मन में स्थित विकार होते हैं, कुंठाएँ होती हैं, हीन भावनाएँ होती हैं, काम है, क्रोध है, मद है, लोभ है, अहंकार है, ईर्ष्या है, जलन है, घृणा है, अंदर का अंधकार है, जिसके कारण व्यक्ति उत्साह, आनंद और ज्ञान की प्राप्ति करने में असमर्थ रहता है, अपने लक्ष्य की प्राप्ति करने में असमर्थ रहता है, तो ये पापों का समूह कहा गया है। पाप के पाप से संबंधित जो बात है वो भी ये कि कोई भी पाप या विकार अकेला नहीं आता। जब वो व्यक्ति में आता है तो अपने साथ बाकी को भी ले आता है। एक आ गया है तो बाकी भी आ जाएँगे। जैसे अहंकार आ गया है तो फिर जलन आ जाएगी, ईर्ष्या आ जाएगी, द्वेष आ जाएगा, दमन आ जाएगा, हिंसा आ जाएगी। मोह आ गया है तो फिर काम, क्रोध, लोभ सब ये आ जाएगा। तो ये जो मनुष्य के अंदर पापों का समूह है, इसको नाश करने वाले देवता कौन है? वो देवाधिदेव महादेव हैं। इसको हत करते हैं। हत करने का मतलब है नाश करना। तो हत पाप वृंदम, पापों के समूह का नाश करने वाले हैं महादेव। तो आनंद के कंद हैं, आनंद का, आनंद के कारण हैं और पाप समूह को नाश करने वाले हैं। वाराणसी नाथम, वाराणसी नाथम नाथ नाथम, अब ये पूरा का पूरा एक है। यदि आप इसको पढ़ेंगे, वाराणसी नाथम नाथ नाथम, इसको भी अलग कर लीजिए। इसमें जो शब्द हैं वाराणसी नाथम और नाथ अनाथम, ये चार शब्द हैं। वाराणसी, वाराणसी जैसा कि हम लोग जानते ही हैं, काशी को कहा जाता है।
जो कि यूपी में स्थित है, गंगा नदी के तट पर महादेव का भव्य वहाँ मंदिर स्थित है। तो उस काशी के, वाराणसी के नाथ हैं। नाथ यानी कि स्वामी। स्वामी कौन है? वो है महादेव। काशी की हमारे शास्त्रों में बहुत अधिक महिमा गाई गई है। काशी को भगवान शिव की नगरी ही कहा गया है। भगवान शिव की नगरी है काशी, और हिंदुओं में काशी का वही महत्व है जो कि मुसलमानों में मक्का और मदीना का। और इसलिए ये कहा जाता है कि हर हिंदू को अपने जीवन में कम से कम एक बार काशी जरूर जाना चाहिए, वहाँ गंगा स्नान करना चाहिए, महादेव के मंदिर में पूजा अर्चन करनी चाहिए, उनके दर्शन करना चाहिए, और तभी वो परम गति को प्राप्त होता है, अन्यथा नहीं होता है। तो ये हिंदुओं में मान्यता है काशी से संबंधित। काशी के बारे में जो अगली बात कही जाती है कि काशी महादेव के त्रिशूल पर स्थित है, भगवान शिव के त्रिशूल पर वो स्थित है, इसलिए वो अविनाशी है। काशी कभी नष्ट नहीं हो सकती। और यदि मुगल काल में भी देखें तो इतने भयंकर आक्रमण हुए, मंदिर पर आक्रमण हुए, नगर पर आक्रमण हुए, लेकिन काशी को नष्ट नहीं किया जा सकता क्योंकि वो महादेव के त्रिशूल पर स्थित है। और चाहे प्रलय आ जाए, अकाल आ जाए, भूकंप आ जाए, कुछ भी आ जाए, लेकिन काशी नष्ट नहीं हो सकती। अगली बात कही जाती है, काशी के कंकर कंकर में शंकर हैं। महादेव की नगरी है तो वहाँ का हर कण में ही महादेव हैं। वैसे तो महादेव महाकाल सर्वव्याप्त हैं, संपूर्ण ब्रह्मांड ही महाकाल में है, लेकिन काशी में वो ऊर्जा, वो शक्ति विशेष रूप से ऊर्जित होती है। तो काशी के कंकर कंकर में शंकर हैं। अगली बात कही गई है काशी के बारे में, काशी को स्वर्ग का द्वार माना गया है, इसका इतना अधिक महत्व है। यह कहा गया है, ऐसी मान्यता है कि यदि कोई व्यक्ति काशी में मरता है तो वो सीधा स्वर्ग में जाता है, डायरेक्ट, बीच में कहीं कोई स्टेशन नहीं, सीधा स्वर्ग में वो जाता है, कोई ब्रेकर नहीं, कोई टोल टैक्स नहीं, डायरेक्ट स्वर्ग में। तो कहा तो यह भी जाता है कि यदि व्यक्ति ने जीवन में कैसे भी काम किए हों, लेकिन आखिरी समय में वो जाकर के काशी में मृत्यु को प्राप्त हो जाए तो भी उसके सारे पाप नष्ट हो जाते हैं और वो सीधा स्वर्ग में जाता है बिना विघ्न बाधा के। जैसे ही व्यक्ति मरता है, स्वर्ग के स्वर्णिम कपाट खुलते हैं और उसको स्वर्ग में ले लिया जाता है। स्वर्ग की अप्सराएँ फूल मालाओं के साथ, गुलदस्तों के साथ उसका स्वागत करती हैं और उसे अंदर ले जाती हैं। ऐसी मान्यता है। और एक स्थान है मगहर। ये बड़ी मजेदार बात है कि उत्तर प्रदेश में मगहर है जिसको नर्क का द्वार कहा गया है। नर्क का द्वार कहा गया, यदि वहाँ धोखे से भी कोई गुजरते समय मर जाए तो ऐसी मान्यता है कि वो व्यक्ति सीधा नर्क में जाता है, चाहे फिर उसने सारे जीवन कितनी तपस्याएँ की हो, पूजा किया हो, पाठ किया हो, लेकिन यदि वो मगहर में मृत्यु को प्राप्त हुआ तो नर्क के लौह द्वार खुलेंगे, यमदूत तुरंत उसको उठाएँगे, उठाकर खोलते कढ़ाई में डालेंगे और लठ मारना शुरू करेंगे। तो मगहर को ये नर्क का द्वार कहा गया है, काशी को स्वर्ग का द्वार कहा गया है, ऐसी मान्यता है।
मगहर जो है आजकल उत्तर प्रदेश के कबीर नगर ज़िले में स्थित है। अब इसको कबीर नगर क्यों कहा जाता है, इससे संबंधित एक बड़ी मज़ेदार बात है। कबीर दास जी महान संत हुए भक्तिकालीन, राम के परम भक्त हुए, जीवन भर राम नाम की उन्होंने माला जपी, लेकिन कबीर दास जी जो थे वो कर्म कांड के, ढोंग के, पाखंड के, आडंबरों के बहुत विरोधी हुआ करते थे। जैसा हम सभी जानते हैं, बचपन से पढ़ते आए हैं कि कबीर ने कहा, पहान पूजे हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़, पत्थर पूजने का कोई मतलब नहीं है, या माला तो कर में फिरे और जीभ पूरे मुख में फिर रही है। तो इस तरह के जितने भी पाखंड थे, कंठी है, माला है, भभूत है, कबीर इनके विरोधी थे। तो कबीर के साथ विचित्र बात यह है कि वो जीवन भर काशी में ही रहे थे, जीवन भर काशी में रहे थे, लेकिन जब उनका अंत समय आया तो मरते समय वो जाकर के मगहर में बैठ गए, इस मान्यता का विरोध करने के लिए कि यदि मैंने जीवन भर सत्कर्म किए, अच्छे कर्म किए, तो फिर क्या काशी और क्या मगहर, क्या फर्क पड़ता है, कहीं भी मरूं स्वर्ग ही जाएगा व्यक्ति। तो कबीर ने कहा कि काशी का काशी का मगहर उसर, राम हृदय बस मोरा, और जो काशी तन तजे कबीरा, रामे कौन निहोरा। तो जिस व्यक्ति के हृदय में राम बसे हुए हैं, यदि काशी में आकर के ही व्यक्ति को स्वर्ग मिल रहा है और मगहर जाकर ही नर्क मिल रहा है, तो फिर जीवन भर राम नाम की माला जपने का क्या मतलब है? कोई मतलब नहीं, ऐसा कबीरदास जी का कहना था। इसलिए उन्होंने कहा कि काशी मगहर एक समान, मुहे कबीरा रमते राम। जिसके हृदय में राम बसे हैं उसके लिए क्या काशी और क्या मगहर, जिसको कहते हैं कि मन चंगा तो कठौती में गंगा। लेकिन मान्यता है कि काशी जो है ये स्वर्ग का द्वार है। तो काशी हिंदुओं की सबसे पवित्र नगरी है, और इस काशी के जो नाथ हैं, इस काशी के जो स्वामी हैं, वो महादेव हैं। तो वाराणसी नाथम, नाथ नाथम, ये लाइन है। तो वाराणसी के नाथ हैं और नाथ हैं अनाथम, अनाथ के। यदि इसको अलग करें, वाराणसी नाथम नाथ अनाथम, तो महादेव एक तो वाराणसी के नाथ हैं और दूसरा नाथ है, स्वामी है किसके? अनाथ के। ये भी बहुत अच्छी बात है कि संसार में जितने भी लोग हैं जिनकी देखभाल करने वाला कोई नहीं है, जिनका कोई नातेदार नहीं है, रिश्तेदार नहीं है, आप किसी महानगर में जाइए, वहाँ कहीं हाईवे के नीचे, कहीं नदियों के तट पे आप लाखों ऐसे लोगों को देखेंगे जो बुजुर्ग हैं, बीमार हैं, अकेले पड़े हुए हैं, ना उनका कोई घर वाला है देखभाल करता है, ना समाज उनकी देखभाल करता है, ना सरकार को उनसे कोई मतलब है, <laughs> वो उनके वोट बैंक नहीं होते हैं। तो ऐसे लोग किसके सहारे जिंदा हैं, इनकी देखभाल कौन कर रहा है? तो ये जितने भी अनाथ व्यक्ति हैं, इनकी देखभाल जो करने वाले हैं वो देवाधिदेव महादेव हैं। तो महादेव से ऐसे लोग सीधे कनेक्ट होते हैं या कनेक्ट हो सकते हैं। इसलिए ये कहा जाता है कि यदि किसी को ऐसा लगता है कि वो दुनिया में बिल्कुल अकेला है, उसकी कोई सुनने वाला नहीं है, उसका कोई नाते रिश्तेदार नहीं है, दुनिया का हर दुख हर दर्द उसे अकेले ही सहना पड़ता है, तो ऐसे में उस व्यक्ति को तुरंत महादेव के शरणागत हो जाना चाहिए। सीधा कनेक्शन स्थापित होता है, डायरेक्ट नंबर लगता है, ऐसा शास्त्र कहते हैं। क्योंकि अनाथों के जो नाथ हैं वो भी महादेव हैं।
अब इसकी अगली लाइन कि श्री विश्वनाथम शरणम प्रपद्ये। श्री विश्वनाथम, श्री का मतलब आदरणीय, पूजनीय, महान, विश्वनाथन यानी संपूर्ण विश्व के नाथ, संपूर्ण विश्व के स्वामी। वो कौन है? वो भी देवाधिदेव महादेव हैं। तो महादेव जो हैं वो वाराणसी के नाथ हैं, अनाथों के नाथ हैं और संपूर्ण विश्व के नाथ हैं, अर्थात संपूर्ण विश्व के स्वामी हैं। इसलिए मैं उन भगवान महादेव की शरणम प्रपद्ये, शरण में जाता हूं। शरणम प्रपद्ये, जाना, प्रस्थान करना, गमन करना, मैं उनकी शरण में जाता हूं, उनका पूजन करता हूं, उनका आराधन करता हूं, उनका वंदन करता हूं। तो ये इस श्लोक का अर्थ है, जिसको अच्छी तरीके से मन और मस्तिष्क में धारण करने के बाद अब आप इसको हर हर शंभू को और इसके इस श्लोक को मोबाइल पे सुनिए, अपने रिंगटोन में लगाइए, इसका जो आनंद है वो सौ गुना अधिक हो जाएगा कि सानंदमानंदवने वसन्तं, सानंदमानंदवने वसन्तं, आनंद कंदम हत पाप वृंदम, आनंद कंदम हत पाप वृंदम, वाराणसीनाथम नाथ अनाथम, वाराणसी नाथम नाथ अनाथम, श्री विश्वनाथम शरणं प्रपद्ये। हर हर शंभु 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 शिव महादेवा शंभु। जय महादेव।
ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम्। उर्वारुकमिव बन्धनान्।